प्रोटेक्शन जो भी हुआ वो सब भी आप लोगों को पता है आप अभी भी आप लोग अमारे साथ में डिटे हुए हो पूरा देश हमारे साथ में उसके आया है हमारा समर्थन देने के लिए दिल से उनके सुपर गुदार रहेंगे हम उनके बिना यह लड़ाई अधूरी रहेगी हमेशा वह है तो हम है उनकी ताकत है तो भी हम जीत सकते हैं अब पता है किया सुप्रीम कोट में हमारा येरिंग था सुप्रीम कोट ने जो अभी तक जो किया हम उसके हमेशा तैदिल से सुक्रगुदार रहेंगे क्योंकि छे दिन तक तो पुलीस ने फाइर खाली दर्द किनित वादेस दिया तब फाहर हम दर्द हुई है कि सुप्रीम कोट ने जो भी आदेश दिया है उसका हम पालन करेंगे जो भी आदेश दिया है गवर्मेंट की तरब से जो वकील थे तुशार मेहता या पता नहीं मुझे इतना एक जैकली नाम याद नहीं है उन्होंने बोला है कि जल्द से जल्द दो लड़कों के ब्यान अ कर रास्ता ओपन है सुप्रीम कोट ने ये बी आदेश दिया कि आप दिली आइक में जा सकते हो आप वजिस्टेट के पास में जा सकते हो तो हम वहां पर भी जा सकते है अगर जल्दी नहीं नहीं कर रही है ईक प्र डिल्ली आईकोट में जाने के बादेश एक उप्सण है सुप्रीम कोट में जा सकते हैं तो मारे पास हर ऑप्षिन ओपन है लेकिन सुप्रीम कोट ने भी तक जो मारा साथ दिया है जितना वो दे सकते थे उन्होंने किया है हम हमेशा उसका सुपर गुजार रहेंगे आगे जो भी होगा प्रोसीडिंग में तो हम वो आपको बताते करेंगे अभी तक कि हमारे पास यह इंपॉर्मेशन हो और मापके मादम से आगे हैं कि कहां पे जब हम धगडाये चल रहा था तो फीमेल्स तो थी नहीं वहां पे सफ मेल से अगर इंजड हुए हैं तो मैडिकल करवाय जाना थी था उसी टाइम पे उसी टाइम पे बताना तो तो रोडरी को दिauft को उफ पर दिखाने के लिए दिल्ली पुलिस करें है अभी तक हमारे कि ऐसा स्टेट्मेंट हो अचैना यह सहाथ यह चैन्यां कर भात रही है तो सिंऩ ने जो लोग अ जितने भी लोग है थोंको है तो मैं давно है तो नहींर पुझारिश करूँगा कि उनको जल्दी से जल्दी छोड़ा जाए क्योंकि कर्मिनल नहीं हम यह पे हम अपने हग की लड़ाई के लिए बैठे हैं कर्मिनल नहीं है जो कर्मिनल उसको आप बचाने की कोशिश कर रहे हैं और जो हमारा समर्थन कर पूरा देश हमारे साथ खड क्योंकि ऐसे लोगों को डिटेंड करना ठीक आपने डिटेंड कर लिया वेवस्ता बढ़ाए रखना जाते हो हम उसका सम्वान करते हम भी इन संक परदर्शन कर रहे हैं 11 दिन से आगे भी मैसे करते रहेंगे लेकिन दिल्ली पुलिस आकर मख हो के अगर हमारे लोगों के सा परए रास्ते खुले हैं अम लोगों में जा सकते हैं मजी स्टेट के पास जा सकते हैं और दिल्ली को हाई को मिजा सकते हैं तो वह जो हमारी लीगल टीममें क्यूंकि अभी 100 दिल्ली पुलिस की तरफ से वकील था उन्होंने बताया है कि छल्द जीतना जल्दी हो सकता हुत कि अब आघव कर देखिये राजनिती मेरे पहले भी आमें यहीं बोला था कि आप समर्थन करीये यह राजनिती मत करिये लेकिन कल जोके हूय यहां पर समर्थन देने के लिए आई आप सभी का वैलकम है क्योंकि यह भारत की बेटियों की लड़ाई है लेकिन हम किसी पार्टी का समर्थन नहीं चाहते हैं एक पार्टी आके भई हां हम इसको यहां पर पंचायत करेंगे तो उसके लिए हम आजोड के गुजारिस करेंग है कि हमारे जो खाप पंचायत हो जो परदान है कि चाहें बीचे वो मजदूर संगठन किसान संगठन महिला संगठन है उनसे बात करके वह चीज़े हम पर थैस्चायत है यह आप सभी का दन तैय दिल से यहां पर आने के लिए सवागत है लेकिन जो भी पैसला होगा जो भी प्रोटेस करने से उनके वो बदलेंगे कानून वोलते सब्सक्राइब आपता चलेगा तो यह सोचो कि सुप्रीम कोड़ का फैसला यह है तो हम निराश हो गए नहीं सुप्रीम कोड के हाथ में नहीं हो तक बोलना कि अर्ड करो सुप्रीम कोड का इंट जो काम है उनने कर दिया एंप और बागी का जो काम है वो पुलिस जब पूरा बयान लेगी उसके बाद प्रोसीडिंग होगा तो में मत कहने का यही है कि धरना चालू रहेगा और डिमांड हमारी सेम रहेगी जब तक जान है ना जब तक अमारी इमत बनी रहेगे ना तब तक इमत नी तूट सकती इमत जब तक रहेगी लड़ाई लड़ेंगे आप कि दम तक लड़ेंगे बर्द बुशन को जब तक रहेगी करवाई जाता तब तक अमज़ाई लड़ाई लड़ेंगे वह गलत है वह पने नहीं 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 पर आपकी मैं बात समझ गीदो लेटर है मैंने ट्विटर पर इसी चीज़ को ढला हमने कोई ऐसा कोई लेटर नहीं लिगा अमी वही बोल रहें कि बहुत सारे ऐसा माजिवत तर्त हो जो बिलाड ना या हम मीडिया के थुरू हम अमारे तुस से बोले उसकी रिस्पंसिब्लिटी हमारी है कोई लिक कि अगर कुछी ही इसको भी करते हैं पजरन्ग जी आज इन्जी पुलिक्स दवाव बढ़ता जा रहा है कि देखिए जितने भी लोग समर्थन में आ रहे हैं ये कोई आतंगवादी नहीं है ना ये गोला बारुद लेके आ रहे हैं ना ये कोई दंगा करने आ रहे है द्रद देखे और रहे है उनको डीटेंट करना वह दुख की बात है रहे है पेशरम करनी चाहिए कि उस बरिज भूषन को बचाने में लगे उए हैं उसके उपर कारवाई ना करके अमारे लोगों पे कारवाई कर रहे हैं हम पर कारवाई कर रहे हैं तो शरम की बात होने चाहिए दिल्ली पुलीस के लिए और हम कडी निंदा करते हैं दिल्ली पुलीस की सबसे पहले तो धन्यवाद कि हमारी एक कॉल पर इतना आए बात की बहुत सारे बच्चे अखाडों को भी भी रोका गया है कि बहुत सारे अखाडों को रौका घै उसके बाव्जूद भी हमारे समुें इतने आप पार के और जो नहीं आ पाए वह बहुत सारे को जैसे कि आबDearग ने चोड़ा गया मेरे पास मतले तो मतलब तो टॉर्चरी है एक तरीके का है कि अपने बड़ा नाम आपका सब्सक्राइब करने के लिए किर्केट से बड़ा मैं मानती हूं कि ओलम्पिक जो गोल्ड मैडलिस्ट है वह हमारे देश में वहां किसके समर्तन में बैठे हैं क्यों कि पूरा देश उनको ऐसे सराख़्ों पर बिठा गए रखता तभी तो बोलते ना ओलंपिक सपोर्ट को सपोर्ट करो ऑलंपिक सपोर्ट जो है उसको आप प्रोमोट करो वह असली एव के विट कर तो ओलंपिक समय और कपील देव जी किरकेट में पड़ा नाम नहीं है क्या उन्होंने सपोर्ट किया ने सपोर्ट किया है इन्सानियत बची है जिनके आतमा जिन्दा है जिनका जमीर जिन्दा है वो हमारे सपोर्ट में खड़ें आज इस देखिए हमारी लड़ाई सरकार से नुए है पहले भी बता हमारी लड़ाई बिर्जभूसं से है और मैं तो आपके जब मुख्यमंधरी जी ने बोला है तो मैं तो उनको भी बोलता हूं कि आप भी आईए क्या आप माँवारी आई अरियाना के मुख्या है आप हमारे परिवार के सबसे बड़े आदमी है आप आईए आप ही सपोर्ट करिए क्योंकि यह बारत की बेटियों का नियाई दिलाने अगरे तो लित्ति कुल तते हैं अन्य क्यांते हो टीकुल हमरुति क्यूं करते हैं अ इत्या तो चाहर dije हैं और हरा तेहां रड़ए टिकाई क्यों हमारे ने पर। जी बिल्कुल, मैं जो बयान दिया हम अपने बयान पर कायम है, और जब तक हम यह लड़ाई लड़ेंगे, अगर जब यह लगेगा कि भई हाँ, कुछ नहीं हो, हम अपने मैडल सरकार को जो सरकार ने में दिया हम वापिस दे देंगे, वो चीज़ आम बता देंगे, जब डै जब आघए, जब पाहाँ, जब बता इंगे, जब खवाँ, जब आब फवाँ!